नमस्कार दोस्तों, कैसे आप लोग? आपके ही चैनल eduशाला पे आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। अ, सबसे पहले चैनल का मैं प्रमोशन कर देती हूँ क्योंकि आप एंड तक सुनते नहीं हैं और फिर करते नहीं हैं। तो अगर आपको वीडियोस अच्छे लग रहे हैं तो प्लीज़ वीडियोस को लाइक कीजिए, चैनल को शेयर कीजिए एंड अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए। चलिए, ये तो थी चैनल को प्रमोट करने वाली बात। अब मुद्दे की बात पे आते हैं। कल का जो वीडियो था वो हमारा भारतेंदु युग का पार्ट वन था, जिसके तहत हमने आधुनिक युग के लिए कौन सी तत्कालीन परिस्थितियां उत्तरदायी थी, नवजागरण की कॉन्सेप्ट क्या थी, है ना, इसके साथ ही भारतेंदु और उनका जो मंडल था, है ना, ये सब हमने जो है पिछले लेक्चर में डिस्कस कर लिया। इसके साथ ही हमने देखा था कि भारतेंदु युग में क्या है, एक भाषाई द्वैत की समस्या आ गई थी। इसका मतलब क्या हुआ कि अब भाषा जो है खड़ी बोली रखें या ब्रज भाषा को ही कंटिन्यू रखें, इसके बारे में एक अंतर्विरोध जो है देखने को मिलता था। काफ़ी सारे हमने अंतर्विरोध भी देखे थे, राजभक्ति बनाम देशभक्ति, है ना, ब्रज भाषा बनाम आपकी खड़ी बोली, इस तरह के कुछ अंतर्विरोध भी हमने देखे थे। तो ये तो थी पिछले लेक्चर की बात। अब ये इसका पार्ट टू है और पार्ट टू में आज हमारा भारतेंदु युग कंप्लीट हो जाएगा। तो भारतेंदु को हम पढ़ चुके हैं, लेकिन कुछ अन्य जो साहित्यकार थे उस समय के, उनके बारे में हम जानेंगे। साथ में दो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक हम लेक्चर के एंड में करेंगे, तो आप लेक्चर पूरा सुनिएगा। पहला तो मैंने आपको बताया था कि उन्नीस सौ तिहत्तर में भारतेंदु ने खुद लिखा कि हिंदी चली नई चाल। तो ये एग्जैक्ट टिप्पणी आती है UPSC और स्टेट पीसीएस में कि हिंदी चली नई चाल, इस पर टिप्पणी लिखिए। दूसरा, जो हम भाषा द्वैत की बात कर रहे हैं, खड़ी बोली और ब्रज भाषा के बीच, इसके बारे में भी हम जो है डिटेल से चर्चा करेंगे। ओके, तो चलिए आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। हाँ, तो देखिए बालकृष्ण भट्ट और उनका साहित्य, हमने देखा था कि भारतेंदु ने अपने कुछ तत्कालीन मित्रों को मिला के भारतेंदु मंडल की रचना की थी और उनको वो प्रोत्साहित करते थे अलग-अलग प्रकार के विषयों पे, अलग-अलग विद्याओं में साहित्य की रचना करने के लिए। उन्हीं में से एक बहुत महत्वपूर्ण थे बालकृष्ण भट्ट। ठीक है, तो देखिए ये इकलौते ऐसे साहित्यकार हैं भारतेंदु युग के जो भारतेंदु युग और द्विवेदी युग के बीच एक सेतु का काम करते हैं। ठीक है, तो ये आप याद रखेंगे। दूसरा, इन्होंने अलग-अलग विद्याओं में जैसे नाटक, उपन्यास, निबंध, आलोचना, पत्रकारिता और पुस्तक समीक्षा, इन सब पे जो है लिखा है। लेकिन इनकी जो प्रतिभा मुखर होकर सामने आई है वो आई है निबंध के क्षेत्र में। ठीक है, इसके बाद देखिए ये हिंदी प्रदीप के संपादक भी थे और UPSC में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि हिंदी प्रदीप के माध्यम से इन्होंने क्या योगदान दिया है। तो जो इस तरह के टॉपिक होते हैं ना जो आपके सिलेबस में डायरेक्ट नहीं है लेकिन आ चुके हैं उनको थोड़ा सा गूगल करके तैयार कर लिया कीजिए। जैसे आप मॉडर्न हिस्ट्री वगैरह में भी जब पढ़ते हैं ना कि तत्कालीन भारत में जो न्यूज़पेपर थे, जो पत्र पत्रिकाएं थी, उनका क्या योगदान रहा भारत की स्वतंत्रता में, तो इस तरह की चीज़ें आप पढ़े रहते हैं ऑलरेडी अपने जीएस में, है ना। तो मिला जुला के अगर आपने लिंकेज आपको बनाना आता है तो आप इस तरह के प्रश्नों का उत्तर लिख सकते हैं। चलिए फिर देखिए जो निबंध थे वो भी इनके कैसे होते थे, भावनात्मक निबंध भी लिखते थे, ठीक है, वर्णात्मक निबंध लिखते थे, कथानक लिखते थे और साथ में जो है ये विचारात्मक निबंध लिखते थे। विचारात्मक निबंध लिखने में इनका महत्वपूर्ण योगदान है, साथ ही ये अपने विचारात्मक निबंधों की वजह से ही प्रसिद्ध भी है। जैसे अगर सत्रहवीं शताब्दी की बात की जाए तो पश्चिम के एक निबंधकार थे जोसेफ एडिसन, जो बुद्धि प्रधान निबंध लिखने के लिए बहुत ज़्यादा फेमस थे सत्रहवीं शताब्दी में। उन्हीं के सादृश्य के अनुसार जो है इनको बालकृष्ण भट्ट को हिंदी का एडिसन कहा जाता है। तो ये आप याद रखेंगे, है ना। फिर देखिए ये इनके जो निबंध हैं वो इसलिए भी खास है क्योंकि उसमें पांडित्य और जो लोक प्रचलित भाषा है दोनों का अद्भुत समन्वय देखने को मिलता है। यानी कि परिष्कृत एक पांडित्य को प्रदर्शित करने वाली भाषा भी लिखी है, साथ में लोक प्रचलित भाषा भी इन्होंने प्रयोग की है। जैसे कुछ एग्जाम्पल हम ले लेते हैं इनके निबंधों के। एक है चंद्रोदय, एक अनोखा स्वप्न, प्रेम के बाग का सैलानी, ठीक है। और जो इन लोगों एक इन्होंने लिखा है साहित्य जन समूह के हृदय का विकास, ठीक है, ये इनके निबंधों के नाम है, इनमें से कुछ आप याद कर लीजिएगा। फिर इसके बाद इन्होंने कुछ नाटक भी लिखे हैं, है ना। इसमें से कलीराज की सभा, रेल का टिकट और खेल, इन्होंने एक उपन्यास भी लिखा है जिसका नाम है नूतन ब्रह्मचारी। कुछ कुछ नाम आप याद रख लीजिएगा, ठीक है। फिर देखिए मैंने कल के लेक्चर में आपको बताया था कि भारतेंदु युग में जो हिंदी समालोचना है, है ना, इसका उद्भव हो गया था और भारतेंदु ने नाटक नाम से एक अपना निबंध लिखा था जहाँ पे माना जाता है कि बीज रूप में हिंदी समालोचना प्रारंभ हो गई थी। लेकिन अगर हिंदी समालोचना के व्यवहारिक रूप से प्रारंभ होने की बात की जाए तो इन्होंने अपने हिंदी प्रदीप में लाला श्रीनिवास दास, इनको भी हम देखेंगे, लाला श्रीनिवास दास का एक नाटक था संयोगिता स्वयंवर, ठीक है, इसकी इन्होंने सच्ची समालोचना के नाम से आर्टिकल लिखा हिंदी प्रदीप में और यहाँ से जो है व्यवहारिक समालोचना हिंदी की इसका प्रादुर्भाव माना जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना है कि लाला श्रीनिवास दास ने एक नाटक लिखा था संयोगिता स्वयंवर, इसी की सच्ची समालोचना के नाम से बालकृष्ण भट्ट ने हिंदी प्रदीप में लेख लिखा और उसी के साथ जो है शुरुआत मानी जाती है हिंदी समालोचना की, याद रखेंगे आप।
फिर देखिए भाषा की अगर बात की जाए तो ये भाषाई शुद्धता के समर्थक नहीं थे। इग्नोर दिस कटिंग, ये एग्जाम में भी नहीं करनी रहती है, है ना, ये गलत इफेक्ट डलता है इसका। खैर, तो ये भाषाई शुद्धता के समर्थक नहीं थे। ये कहते थे कि जो भाषा है उसमें विभिन्न शब्दों के आदान प्रदान के द्वारा वो जीवंत बनी रहती है। तो अलग-अलग भाषाओं के शब्दों का प्रयोग इन्होंने अपनी भाषा में किया है और उसी का ये एक तरीके से पक्ष भी लेते थे। तो ये हो गया। तो बालकृष्ण भट्ट देख लिए। दूसरे जो अन्य महत्वपूर्ण साहित्यकार हैं वो हैं प्रताप नारायण मिश्र। तो प्रताप नारायण मिश्र देखिए जिंदा दिल व्यक्ति थे। कल भी हमने एक एग्जाम्पल देखा था कि हास्य व्यंग की अगर बात की जाए तो इन्होंने जो है एक लाइन कही थी कि तो सुनिए हम में कुछ अवगुण भी हैं, फाल्गुन का हमारा जन्म है और होली तो शरारत के लिए ही जानी जाती है, तो अगर हमसे कुछ भूल चूक हो जाए तो क्षमा कर दीजिएगा, इस तरह की चीज़ें। तो इनका क्या है, एक बहुत ही ज़्यादा हास्य वाला व्यंग वाला जिंदा दिल व्यक्तित्व था। और जो समस्या पूर्ति थी जिसकी हमने कल के लेक्चर में बात की थी, और साथ में जो पुराने ढंग की श्रृंगारी कविताएं थी उनको लिखने में ये काफ़ी कुशल थे। ठीक है, इसके अलावा देखिए इन्होंने गद्य की तुलना में पद की रचना अधिक की है। हमने देखा ना समस्या पूर्ति और पुराने ढंग की जो श्रृंगारी कविताएं थी उनको लिखने में ज़्यादा कुशल थे। तो इनका जो कविता संग्रह है वो कौन-कौन सा है, एक है प्रताप लहरी, मन की लहर और श्रृंगार विलास। अब देखिए इनकी जो कविताएं हैं उनके अंदर विचार, भाव, व्यंग तीनों शामिल है, है ना, तीनों प्रकार से इन्होंने कविताएं लिखी है। साथ में इनकी रचनाओं की जो विशेषता है वो है कि इनकी रचनाएं क्या है, हास्य व्यंग पूर्ण है। ठीक है, वो फाल्गुन वाला एग्जाम्पल भी आप दे सकते हो। तो ये हो गया। उसके बाद देखिए इनके कुछ रचनाएं देख लेते हैं। सबसे पहली बात, इनके जो निबंध हैं वो वो फेमस हैं ये भावपरक निबंध की वजह से। देखिए बालकृष्ण भट्ट, ब से बुद्धि, तो बुद्धि प्रेरित निबंध, और प्रताप नारायण मिश्र ये क्या है, जिंदा दिल व्यक्ति है, तो भाव प्रधान निबंध। ऐसे थोड़ा सा लिंक करके याद कर लिए कर ले तो थोड़ा हैंडी रह जाता है एग्जाम में याद रखने के लिए। खैर, तो जैसे उनको हिंदी का एडिसन कहा जाता है, ऐसे ही जो है इनको हिंदी का स्टील कहा जाता है। क्यों? क्योंकि सत्रहवीं शताब्दी में ही पश्चिम के एक और निबंधकार थे जिनका नाम था रिचर्ड स्टील। ये भाव प्रधान निबंधों के लिए विख्यात थे। तो इन्हीं की सादृश्यता के आधार पर प्रताप नारायण मिश्र को हिंदी का स्टील कहते हैं। क्लियर हो गया? उनको बालकृष्ण भट्ट को हिंदी का एडिसन कहते हैं, क्यों? क्योंकि विचार प्रधान निबंध थे। इनको हिंदी का स्टील कहते हैं, क्यों? क्योंकि इनके भाव प्रधान निबंध है। तो याद रखिएगा। फिर देखिए इन्होंने क्या किया है, देश प्रेम से ज़्यादा जो सामाजिक समस्याएं हैं ना उन पे जो है ज़्यादा अपना साहित्य लिखा है। तो इन्होंने सामाजिक जीवन से जुड़े विषयों पर निबंध लिखे, जैसे बेगार पे, जैसे रिश्वत पे, ठीक है। इसके अलावा इनके नाटक भी हैं, तो एक है कली कौतुक और दूसरा है गौ संकट। तो भाजपा का तो प्रिय विषय है ये, खैर ऑफ रिकॉर्ड। <laughs> <laughs> चलिए, अब इसके अलावा जो ये प्रताप नारायण मिश्र है, ये ब्राह्मण पत्र के संपादक भी रहे हैं। इसी तरह ब्राह्मण पत्र के संपादक के रूप में इनका क्या योगदान रहा है, ये भी आप थोड़ा सा देख के रखिएगा, है ना। चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं कि भारतेंदु मंडल के कुछ अन्य सदस्य भी थे, जैसे एक थे लाला श्रीनिवास दास। मैंने आपको बताया इन्होंने हिंदी का पहला उपन्यास परीक्षा गुरु लिखा था, ठीक है। और ये बेसिकली जो उपन्यास है, ये इसमें ये समस्या मूल रूप से चित्रित की गई है कि आम व्यक्ति को जो अपनी आय है, है ना, और जो उसका खर्च है, उसके बीच में एक अनुपात रखना चाहिए और आय खर्च से जुड़ी हुई जो लौकिक समस्याएं हैं उन्हीं को चित्रित जो है इसके अंतर्गत किया गया। फिर हमने अभी देखा कि इन्होंने संयोगिता स्वयंवर नाम से एक नाटक की रचना भी की थी, जिसकी सच्ची समालोचना के नाम से जब आलोचना की तो वहाँ से जो है हिंदी साहित्य में समालोचना का व्यवहारिक विकास माना जाता है। दूसरे फिर साहित्यकार है चौधरी बद्री नारायण प्रेमघन, ठीक है। तो इन्होंने जो दो पत्रों का संपादन किया है, एक आनंद कांदम्बनी और दूसरा है नागरी नीरद, ठीक है। और जो आनंद कादम्बनी है और नागरी नीरद है, यहाँ पे ये समालोचना वाले लेख लिखते थे, तो समालोचना का प्रारंभ यहाँ से माना जाता है। अब देखिए, जैसे मैंने आपको पिछले लेक्चर में बताया था कि इन लोगों ने जो परंपरागत छंद है, दोहा, चौपाई, इसके अलावा जो नए छंद है जैसे होली है ना, कजली, इनका भी प्रयोग किया है। तो एक कजली छंद का एग्जाम्पल हम देख लेते हैं जो कि चौधरी बद्री नारायण प्रेमघन ने ही लिखा है। क्या कहते हैं? पूजा करत देर लो बनत वैष्णव भारी, पड़ी रामायण रोवत है पे अति व्यापाचारी। यानी बहुत देर देर तक पूजा करके बहुत बड़े वैष्णव बनते हैं, रामायण पढ़ते हैं तो रोने लगते हैं, लेकिन असली में बहुत बड़े व्यभिचारी हैं, बहुत दुष्ट हैं। फिर देखिए नेक्स्ट है आपके राधाचरण स्वामी। इनकी रचनाओं के नाम है भ्रमर गीत, विधवा विलाप, लावनी, है ना। तो और साथ में अगर एग्जाम्पल आपको याद रखना हो तो कैसे, मैं हाय हाय दे ध्याय पुकारो कोई, भारत की डूबी नाव उबारो कोई। देखिए ये युगी है ना, वहाँ की परिस्थितियाँ ही है कि हमको पता चल रहा है कि जो हमारे इस अंग्रेज शासक हैं वो हमारा शोषण करने के लिए ही है। और अभी क्योंकि महात्मा गांधी और कांग्रेस उस तरीके से लीडरशिप नहीं दे पाए हैं, या कह सकते हैं कि अभी सेंटर ऑफ जो इंडिपेंडेंस मूवमेंट है इसके बीच नहीं आए हैं, तो अभी ये एक जो बेचैनी है ना बहुत दिखाई देती है कि भारत को उबारो, भारत को मतलब सही करो एक तरीके से। चलिए फिर जो नेक्स्ट है वो है राधा कृष्ण दास। इनकी रचनाएं हैं विनय, भारत बारहमासा, और इनकी जो ईश्वर भक्ति है वो देश में समाहित हो गई है। जैसे मैंने आपको कहा था ना, इस काल की जो भक्ति है उसका उद्देश्य अब लौकिक या पारलौकिक जैसा कुछ नहीं रह गया है, अब देश का हित भक्ति का जो है एक तरीके से कारण बन गया। ईश्वर की उपासना इसलिए की जा रही है ताकि वो भारत को उबार ले। क्या कह रहे हैं कि प्रभु हो पुनि भूतल अवतरिए, भगवान जी फिर से जो है अवतार ले लीजिए, अपने या प्यारे भारत को पुनि दुख दरिद्र हरिए, और अपने इस प्यारे भारत के जो दुख दरिद्र हैं उनको खत्म कीजिए। अब आती है जो भारतेंदु युग में भाषाई द्वैत की समस्या थी वो, ठीक है, थोड़ा सा ध्यान से समझ लेंगे। देखिए, हर युग में सामान्यतः ये होता है कि गद्य और पद की भाषा एक ही होती है, है ना। ऐसा तो नहीं कि गद्य किसी और में लिख रहे हैं, पद किसी और में लिख रहे हैं, लेकिन क्योंकि हमारे पास रीति काल से ब्रज भाषा की एक समृद्ध परंपरा थी, तो यहाँ पे क्या हुआ, एक और साथ में नवजागरण की वजह से जो एक बौद्धिक विचारधारा आ गई और इसके कारण जो है अलग-अलग विषयों पे, है ना, जो जनमानस के विषय समस्याएं थी उन पे जो है अब लिखा जाने लगा है, तो एक अंतर्विरोध हो गया है सामने। वो क्या हुआ है, देखिए, जो पद और गद्य की भाषा है वो अलग-अलग हो गई है, है ना। एक सेकेंड, तो मैंने आपको बताया सामान्यतः हर काल में गद्य और पद की भाषा एक ही होती है, लेकिन यहाँ पे एक अंतर्विरोध हो गया पद और गद्य की भाषा में। क्यों? पद तो रीतिकालीन परंपरा के अनुसार अभी भी ब्रज भाषा में ही है, लेकिन गद्य के रूप में खड़ी बोली जो है स्थापित हो गई है। तो देखिए, 19वीं शताब्दी की शुरुआत से ये एक सामान्य सहमति बन गई थी कि भाई गद्य के लिए खड़ी बोली जो है ब्रज भाषा से बेहतर है। तो इसका मतलब ये हुआ कि भाई अगर गद्य आप लिख रहे हो तो ये एक जनरल जो है लोगों के अंदर अंडरस्टैंडिंग बन गई कि वो हम खड़ी बोली में लिखेंगे, और खड़ी बोली के रूप में, खड़ी बोली को गद्य भाषा के रूप में स्थापित करने में किनकी भूमिका रही है, तो ईसाई मिशनरियों की। क्यों? क्योंकि इन्होंने बाइबल का अनुवाद किया सामान्य जनमानस की भाषा में, जो कि खड़ी बोली थी, ताकि वो अपने धर्म का प्रचार प्रसार कर सके। इसी तरह जो भारत के धार्मिक सुधार आंदोलन थे, इन इन आंदोलनों के जो नेता थे उन लोगों ने अपनी बात लोगों तक पहुंचाने के लिए उन्हीं की भाषा का इस्तेमाल किया। तो जो पत्र पत्रिकाओं में लेख छपते थे, जो समाचार पत्रों में लेख छपते थे, जैसे जो आर्य समाज के दयानंद सरस्वती हैं, उन्होंने अपनी बुक लिखी जिसका नाम था सत्यार्थ प्रकाश। आपने मॉडर्न हिस्ट्री में पढ़ा होगा। इसको इन्होंने खड़ी बोली हिंदी में लिखा है ना, ताकि हर एक सामान्य व्यक्ति तक अपनी बात को पहुंचा सके। तो ईसाई मिशनरियों का और साथ में I am sorry, जो भारत के धार्मिक सुधार आंदोलन है, इनका बहुत बड़ा योगदान रहा खड़ी बोली को एक गद्य भाषा के रूप में स्थापित करने में। इसके अलावा अब देखते हैं जो फोर्ट विलियम कॉलेज के अध्यापक थे लल्लू लाल और सदल मिश्र, इनको टीचर कैसे बोलते होंगे कि लल्लू मास्टर आ गया। <laughs> I am sorry, चलिए बैक टू द टॉपिक. तो फोर्ट विलियम कॉलेज के जो अध्यापक थे लल्लू लाल और सदल मिश्र, साथ में राजा शिव प्रसाद और लक्ष्मण सिंह और भारतेंदु मंडल के जो सदस्य थे, इन लोगों ने भी जो है खड़ी बोली में काफ़ी गद्य में रचनाएं लिखी। इन सब लोगों के सम्मिलित प्रयासों से खड़ी बोली एक गद्य भाषा के रूप में स्थापित हो गई। तो इसका मतलब ये तो कोई विवाद की बात ही नहीं रही भाई, जब सभी मान गए कि ये खड़ी बोली में लिखेंगे तो विवाद कहाँ रहा। मूल विवाद था कविता की भाषा को लेके कि कविता किस में लिखी जाए, और भारतेंदु मंडल के अधिकांश सदस्य ये मानते थे कि खड़ी बोली में वो लोच, कलात्मकता और मधुरता नहीं है जो कि ब्रज भाषा में है और जिसकी आवश्यकता कविता के लिए होती है। ठीक है, जैसे जो प्रताप नारायण मिश्र और राधाचरण गोस्वामी थे वो तो एकदम खरा विरोध करते थे खड़ी बोली में कविता लिखने का। हमने देखा प्रताप नारायण मिश्र तो वैसे भी थोड़ी श्रृंगारी कविताएं लिखते थे, तो उसके लिए तो ब्रज भाषा उपयुक्त थी, रीतिकालीन परंपरा मिली हुई थी। ठीक है, देखिए भारतेंदु ने खुद भी कहा, क्या कहते हैं कि मैंने कई बार परिश्रम किया कि खड़ी बोली में कुछ कविता बनाऊं, पर मेरे चित्तानुसार नहीं बनी, मतलब मेरे मन के अकॉर्डिंग नहीं बनी। इससे यह निश्चय होता है कि ब्रज भाषा में कविता करना उत्तम होता है। अब देखिए एक दोष है, मान लीजिए आपसे कोई काम नहीं हुआ और फिर आप उसको यूनिवर्सलाइजेशन करके कहते हैं कि ये काम तो हो ही नहीं सकता, तो ये तो गलत बात हो गई है। आपसे नहीं हुआ, कोई और कर सकता है, है ना, या समय के साथ विकसित हो सकता है। जैसे बहुत साल पहले अगर किसी को ये कहा जाता कि चांद पे आदमी जा सकता है, है ना, तो उस टाइम तो असंभव सी बात थी, लेकिन आज तो देखिए मार्स पे भी पहुंचने की तैयारी हो रही है, है ना। तो इसीलिए ये मुझसे कोई काम नहीं हुआ, उसको ये कह देना कि ये काम हो ही नहीं सकता, ये बात ठीक नहीं है। तो भारतेंदु यहाँ पे गलत साबित हो गए। फिर भारतेंदु ने क्या किया था कि जो नाटकों के संवाद थे, डायलॉग्स थे, वो खड़ी बोली में लिखे, लेकिन जो गीत थे वो प्राय इन्होंने ब्रज भाषा में ही लिखे, है ना। हालांकि फिर भी इसके बावजूद भी कुछ शुरुआती प्रयोग हमें खड़ी बोली की कविता में दिख जाते हैं, जैसे आप लोगों की फेवरेट कविता दुनिया में हाथ पैर हिलाना नहीं अच्छा, मेरी भी फेवरेट है। <laughs> चलिए, दुनिया में हाथ पैर हिलाना नहीं अच्छा, तो ये कुछ शुरुआती प्रयोग खड़ी बोली के दिखते हैं। अब थोड़ा समझते हैं। देखिए, भारतेंदु मंडल जो है फेवर नहीं कर रहा है कि खड़ी बोली में कविता लिखी जाए। खुद भारतेंदु कह चुके हैं कि भाई उतनी अच्छी कविता नहीं हो पाती है जितनी ब्रज भाषा में हो पाती है। तो क्या है, खड़ी बोली को लेके एक पॉजिटिव एटमॉस्फेयर तो नहीं था, लेकिन राम रामविलास शर्मा भी जो हैं वो भारतेंदु को एक खड़ी बोली कविता का उल्लेख करके बताते हैं कि उन्होंने ऐसा नहीं है लिखा है। जैसे क्या लिखा है, खोल छाता चले लोग सड़क के बीच, कीचड़ में जूते धसे जैसे अध में नीच। अध मतलब पाप है ना, कीचड़ में जूते इस तरह खराब हो गए हैं जैसे पाप में जो नीच लोग हैं वो खराब हो जाते हैं। तो ये हो गया। तो भारतेंदु युग में तो ये चलता रहा, कुछ प्रयोग देखने को भी मिलते रहे, लेकिन अभी भी ब्रज भाषा ही कविता के लिए मुख्यतः प्रयोग की जाती थी। फिर आया द्विवेदी युग और ये अंतर्विरोध, ये अंतर्द्वंद जो है द्विवेदी युग में समाप्त हो गया, क्योंकि महावीर प्रसाद द्विवेदी के नेतृत्व में जो श्रीधर पाठक थे, श्री ओध थे, मैथिली शरण गुप्त थे, है ना, श्याम सुंदर दास थे, इन्होंने खड़ी बोली में सुंदर कविताओं की रचना की और ये सिद्ध हो गया कि खड़ी बोली ना केवल गद्य भाषा के लिए बल्कि पद्य भाषा के लिए भी उपयुक्त है। और द्विवेदी युग में जब ये द्वंद्व समाप्त हो गया तो हम छायावाद में देखेंगे कि हमें खड़ी बोली का वर्चस्व दिखाई देता है, क्योंकि भारतेंदु युग को रीतिकालीन ब्रज भाषा की परंपरा मिली थी, लेकिन छायावादी कवियों को द्विवेदी युग की खड़ी बोली की परंपरा मिलती है। तो ये हम ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलिए अब हम आज का नेक्स्ट टॉपिक देख लेते हैं कि हिंदी नए चाल में ढली 1873 में। तो जैसा कि मैंने आपको कल बताया, 1874 में कालचक्र नाम के एक जर्नल में भारतेंदु ने एग्जैक्टली ये स्टेटमेंट बोली थी। तो ये भारतेंदु की स्टेटमेंट है और इसका बेसिकली कहने का उनका मतलब ये था, एक जो भाषाई द्वैत की समस्या चल रही थी। देखिए, एक तो भाषाई द्वैत की समस्या चल रही थी कि ब्रज भाषा या फिर खड़ी बोली, ये तो गद्य और पद का विषय था, लेकिन गद्य के अंदर भी अभी ऐसा तो नहीं है ना खड़ी बोली एकदम से स्थापित हो जाएगी, उसको लेके भी तो कुछ अंतर्विरोध चलते रहेंगे। तो दो तरह की भाषाएं बेसिकली चल रही थी। एक जो राजा लक्ष्मण सिंह थे वो जो तद्भव वाली है ना, एक सेकंड मुझे थोड़ा, हाँ मैं ठीक बोल रही हूँ, नहीं नहीं, लक्ष्मण सिंह जो थे वो बेसिकली जो संस्कृत निष्ठ शब्दों वाली यानी कि तत्सम शब्दावली से युक्त खड़ी बोली का प्रयोग करने को लेके एक तरीके से जोर देते थे। लेकिन जो राजा सितारे प्रसाद हिंद थे, ये जो फारसी निष्ठ शैली थी, जो तद तद्भव शब्दों से युक्त थी, है ना, इसको प्रयोग करने पे जोर देते थे। तो जब हम प्रेमचंद को पढ़ेंगे कहानी और उपन्यास में, तो हम देखेंगे कि प्रेमचंद ने लक्ष्मण सिंह की संस्कृत निष्ठ शैली और सितारे हिंद की जो फारसी निष्ठ शैली का द्वंद्व था, इसको समाप्त करके हिंदुस्तानी को, जैसे महात्मा गांधी भी बोलते थे कि भाई भारत की जो भाषा है वो हमारी जो गंगा जमुनी तहजीब से निकल के बनी एक हिंदुस्तानी भाषा है, है ना, ये हमारी राष्ट्रीय भाषा के रूप में प्रयोग की जानी चाहिए। हिंदुस्तानी का फेवर महात्मा गांधी ने किया और हिंदुस्तानी को ही प्रेमचंद ने गद्य के रूप में एक बहुत ही ज़बरदस्त भाषा के रूप में स्थापित कर दिया। एक ऐसी भाषा जिसमें आप बहुत बढ़िया गद्य लिख भी सकते हैं, जो जन सामान्य से कनेक्ट भी करती है और जो लगभग हर भारतीय को समझ में भी आती है, है ना।
तो देखिए, तो ये एक द्वंद्व था। तो इसी भाषाई द्वैत में जो भाषा परिवर्तन था, उस भाषा परिवर्तन को अभिव्यक्त करने के कंटेक्स्ट में जो है भारतेंदु ने बोला है कि हिंदी नई चाल में ढली 1873 में। समझते हैं कैसे। देखिए, भारतेंदु ने आरंभिक समय में दो पत्रिकाएं निकाली, एक का नाम था बालबोधिनी, दूसरे का नाम था कवि वचन सुधा। लेकिन 1873 में इन्होंने अपने संपादकीय जीवन की सबसे महत्वपूर्ण पत्रिका कौन सी, हरिश्चंद्र मैगजीन, आप मॉडर्न हिस्ट्री में भी पढ़ेंगे, इसकी शुरुआत की, जो आगे चल के किस नाम से जानी गई, हरिश्चंद्र चंद्रिका के नाम से। ठीक है, तो भारतेंदु की मान्यता है कि जब कवि वचन सुधा या बालबोधिनी में जिस प्रकार की खड़ी बोली का प्रयोग किया जा रहा था वो थी पुराने चाल की, लेकिन अब जब मैं हरिश्चंद्र मैगजीन लिख रहा हूँ, इसके माध्यम से हिंदी भाषा का नया रूप उभरा है। कैसे समझते हैं। देखिए, नई चाल का मतलब एक तो हुआ नई शैली, है ना। तो इसमें देखिए हर भाषा की अलग-अलग शैलियाँ होती हैं। तो गद्य की खड़ी बोली को लेके क्या था, लक्ष्मण सिंह बोल रहे थे भाई संस्कृतनिष्ठ शैली को अपनाओ, सितारे हिंद क्या फेवर कर रहे थे कि फारसीनिष्ठ शैली को अपनाओ, है ना। तो जब हरिश्चंद्र, जब भारतेंदु ने कवि वचन सुधा लिखी, जब उसका संपादन वो करते थे, तो इसमें कुछ कुछ तत्समीपन के साथ कुछ कुछ देसीपन था। लेकिन जब उन्होंने 1873 में हरिश्चंद्र मैगजीन का संपादन किया तो उसमें हिंदुस्तानी शैली का प्रयोग किया गया, जो कि आम लोगों की भाषा थी। और इसी को बताने के लिए भारतेंदु कहते हैं कि हिंदी चली नई चाल 1873 में, क्योंकि हिंदुस्तानी का जो है एक तरीके से प्रभुत्व स्थापित होने लगा है। ठीक है, दूसरी बात क्या आती है, नई चाल का मतलब कि भाषा का प्रयोग। ये सामान्यतः धारणा बन गई कि भाषा का प्रयोग रीतिकालीन विषयों पे ना करके जो नवजागरण से संबंधित विषय हैं, बुद्धिवाद, मानवतावाद, है ना, समाज का कल्याण, महिलाओं की उन्नति, है ना, इन सब जैसे जो इन सब समस्याएं या विषय हैं, इनके लिए जो है भाषा का प्रयोग किया जाएगा। तो पहली बात तो हिंदुस्तानी शैली को अपना लिया, दूसरी बात जो साहित्य के विषय थे वो बदल गए। इसी कंटेक्स्ट में कहा जाता है कि हिंदी चली नई चाल। अब आप समझ गए होंगे, है ना। अगर समझ में आ गया है तो प्लीज़ मुझे एक बार कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा। तो इसी चीज़ को लेके शुक्ल जी जो हैं, जो भारतेंदु की अंतिम दौर की भाषा थी, यानी कि भारतेंदु हरिश्चंद्र वाली, हर हिंदुस्तानी वाली, उसकी प्रशंसा करते हुए लिखते हैं कि जब भारतेंदु अपनी मंजी हुई संस्कृत भाषा सामने लाए तो हिंदी बोलने वाली जनता को गद्य के लिए खड़ी बोली का प्राकृत साहित्यिक रूप मिल गया और भाषा के स्वरूप का प्रश्न न रह गया, भाषा का स्वरूप स्थिर हो गया। ठीक है, क्या कह रहे हैं कि भाई जब भारतेंदु अपनी ये परिष्कृत भाषा लेके आए तो जनता को गद्य के रूप में एक स्थापित भाषा मिल गई और भाषा का कैसा स्वरूप हो इसको लेके जो प्रश्न था वो खत्म हो गया। लेकिन जो डॉक्टर रामविलास शर्मा हैं वो इस बात से सहमत नहीं हैं। वो भारतेंदु के इस दावे को खारिज करते हैं कि 1873 में हिंदी चली नई चाल। वो इस बात को खारिज नहीं कर रहे कि हिंदी नई चाल चली, वो इस बात को खारिज कर रहे हैं कि 1873 के लिए आपने जो दावा किया है वो क्या कहते हैं कि 1873 के बाद हिंदी नए चाल में नहीं डली, यह कार्य बहुत पहले ही संपन्न हो चुका था। कब? 1857 के आसपास जो राजा शिव प्रसाद थे वो जैसी हिंदी लिख रहे थे उसी को भारतेंदु ने अपनाया है। ठीक है, तो कुल मिला के हम ये कह सकते हैं कि जो हिंदुस्तानी शैली है उसका परिवर्तन प्रारंभ जो है भारतेंदु ने नहीं किया, हालांकि उसके विकास में उनकी महत्वपूर्ण भूमिका अवश्य रही है। ठीक है, जैसे डॉक्टर बच्चन सिंह क्या कहते हैं कि जो राजा शिव प्रसाद सिंह थे, माना कि वो भाई हिंदुस्तानी भाषा जैसी ही शैली में काम कर रहे थे, लेकिन उनकी शैली कैसी थी, टकसाली किस्म की थी, अभी बन रही है, छप रही है। ठीक है, भारतेंदु ने उसी भाषा को लोकोपयोगी, लोक के उपयोग वाली और जिंदा दिली की भाषा के रूप में रूपांतरित कर दिया। और यही भाषा, जैसा कि मैंने आपको बताया, आगे चलकर प्रेमचंद्र और उपेंद्रनाथ अश्क की परंपरा में समृद्ध होती गई, क्योंकि प्रेमचंद ने तो हिंदुस्तानी को कहाँ से कहाँ पहुँचा दिया था, है ना। हम पढ़ेंगे जिस साहित्य को जैसा बनने में 100 साल लगते, उसे प्रेमचंद ने 20 साल में ही उसको पलट के रख दिया। ठीक है, तो ये हो गया। तो हमने भाषाई द्वैत समझ लिया, हमने हिंदी चली नई चाल तो नई चाल वाला जो कॉन्सेप्ट है ये समझ लिया, हमने भारतेंदु मंडल के जो मुख्य साहित्यकार थे उनको समझ लिए। तो ये आपका जो भारतेंदु युग था ये होता है समाप्त। और इसी तरीके से आधुनिक काल का पहला वाला हिस्सा आप पढ़ चुके हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, भूलिएगा मत, ठीक है। <laughs> चलिए, और बाकी पढ़ाई करते रहिए, रिवीजन ज़रूर करते रहिए। और आ, कोशिश करूँगी मैं आज कि आज शाम से ही जो है हमारा जो प्रीलिम्स स्पेसिफिक इनिशिएटिव शुरू होना है उसको मैं लेके आऊँ, ताकि हम लोग जल्दी से जल्दी पीटी की भी तैयारी शुरू कर दें। और इसी तरह साथ बने रहिए, चैनल को शेयर कीजिए और इसके सब्सक्राइबर्स बढ़ाइए। <laughs> चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपका समय देने के लिए। Thank you, thank you very much.